हेलो गाइज वेलकम वंस अगेंड तो निफ्टी एंड वैंक निफ्टी अनलीसिस आज विकली एक्सपेरी का दिन था निफ्टी में गैप अपनिंग टू साइडवेस पैटर्न ऐसा एक ट्रेंग देखने को मिला तो जो कल हमने अनलीसिस किया था सेकेंड टार्गेट के भी ग्यापोग ओपनिंग हमें देखने को मिली तो कल के प्लान के अफ़र्डिंग कोई ट्रेड नहीं बनता अभी कल देखे तो एक इवेंट है बड़ा इवेंट है आरभीया की मॉनिटरी पॉलिसी है हाफते का लास्ट ट्रेंग सेशन है अगर फोरकास्ट देखे रेट्स मे कोई बदलाव की उमीद नजर नहीं आ रही है लेकिन इसके बावजुद अगर आरभीया कोई सर्प्राइज देता है तो उसका आसर हमें निफ्टी और बैंक निफ्टी इंडेक्स में कल देखने को मिल सकता है तो थोड़ा आलट रहना होगा कल के लिए अभी कल के लिए के इंट्राडे लेवल्स हो सकते हैं उसको इडेंट्राइ करेंगे सबसे पहले निफ्टी का आर्ली चार्ट देख लेते हैं अर्ली चार्ट में अगर RSI को देखे तो यहाँ आपर इन्वल्टेड हेड एंड शोल्डर जैसा पैटन में खाई जा रहा है हेड और शोल्डर का जो साइज है वो थोड़ा प्रोपोर्शनल में नहीं है लेकिन उसी के जैसा यहाँ पर एक पैटन क्रियेट हो रहा है यह लेफ्ट शोल्डर यह हेड और यह राइट शोल्डर और इसके बाद अगर यह नेक लाइन को ब्रेक करता है कमफोडेबली तो हमें उपर निफ्टी में और भी तेजी देखने को मिल सकती है निफ्टी ने इस समय आल टाइम हाई लगाया है आल टाइम क्लोजिंग लेवल भी बना चुका है तो अभी कल के लिए क्या इंट्राडे लेवल्स हो सकते हैं उसको आइडेंटिफाइ करते हैं कल हमने यहां पर फिपोनसी एक्स्टेंशन लेवल को ड्रॉप किया था अगर आपने कल का वीडियो देखा होगा तो आपको पता होगा तो यहां पर आज इसने अल्मोस 50% का भी लेवल यहां पर अच्छीव कर लिया तो 15708 के ऊपर सस्टेंग करता है तो निफ्टी में हमें 15767 के लेवल यहां पर आते हूं दिखाई दे सकते हैं तो कल के लिए क्या बेकाउट लेवल हो सकते हैं उसको आइडेंटिफाइ करने से पहले एक बार डेली चाट को भी देख लेते हैं यह निफ्टी इंडेक्स का डेली चाट है जबरदस बुलिश ट्रेंड यहां पर देखने को मिल रहा है शॉट तम मिट टम लॉंग तम मूविंग आवरिजेस तीनों भी असेंडिंग ओर्डर में और इसके ऊपर निफ्टी इंडेक्स ट्रेड कर रहा है अगर यहां पर भी फी बोना सी एक्स्टेंशन लेवल को ड्रॉ करें यह लो यह खाय और यह लो ठीक है तो इसको हमने यहां पर ड्रॉ कर लिया अगर आप हमें कई दिनों से फॉलो कर रहे तो यहां पर डेली चार्ट में जैसे कि हमने पास्ट वीडियो में भी यहां पर दिखाया था तो कुछ लेवल को भी अड़ कर देते हैं और एक लेवल अड़ कर देते हैं 150 लेवल तो इन लेवल को देखें कैसे रिस्पेक्ट कर रहा है यह बार बार पहले तो 61.8 परसंट का लेवल फिर 76.4 परसंट का लेवल डे क्लोज अल्मोस्ट इसी लेवल के पास के हो रहा है 100% का भी लेवल यहां पर इसने रेजिस्टेंस लिया फिर उसके बाद 138 पॉइंट के लेवल को भी इसने टच किया फिर एक छोटा प्रफिल बुकिंग देखने को मिला और अभी आज 150 का लेवल भी अच्छी हो चुगा है तो अभी यह लेवल को अगर पार करें तो हमें 15,767 के लेवल यहां पर आते हुए दिखाई दे सकते हैं निफ्ती काफी बुलिश है कल एक बड़ा इवेंट भी है तो हो सकता है यहां पर एक जबर्दस हमें ट्रेंड रिवर्सल भी देखने को मिल सकता है क्योंकि यह जो केंडल बना है आज अगर इसके बाद अ सिनारियो था अभी 60 मिनिट के चार्ट में है हम कल के लिए इंट्राडे लेवल्स हमारी होगी ब्रेक आउट लेवल 15,70 हमारा ब्रेक आउट लेवल होगा इसके उपर सस्टेन करें तो ही इंट्राडे के लिए बाई पोजिशन बना सकते हैं और तभी हमारा फर्स्ट की पोजिशन बनाना यहां पर फाइदे मंज साबित हो सकता है गयाप डाउन ओपनिंग पर वेट करना है जलबाजी नहीं करनी है ठीक है और अगर टूर्ट साउट की तरफ आता है तो आज जहां पर यह कंटिन्यूज देके सपोर्ट टेस्ट कर रहा था इस लेवल के पास है 15,625 भी हमरा फ्रस तर गेरे बार्वा और सेंग धर अगर वगारा 50,604 ही तर सेंग ये निफ्ति के लेवल से आम आंपक निंफ्ती में चलते यहuerdo का सिक्स्टी मिनित के सिआर्ट है अब देख सकते हैं Cao healthy जहां पर यह तो दिन पहले आइस देंद पैले और जो ताइम आ होगा 35803 कि हमारा फर्स्ट अर्गेड होगा और सेकेंड अर्गेड होगा 35872 कि हमारा सेकेंड अर्गेड होगा और अगर टूर्ट साउट की चरफ आता है तो आज का लो अर्गेड व्रियुह और अर्ड के लेड है तो अब यहां और धैके सपोर्ड का लेबल इन ही तो इन्टर इने और तब हमारा फर्स टर्गेड होगा 35382 म Heather quickly first target होगा और second target होगा around 35.316 यह हमारा second target होगा कल बड़ा event है तो थोड़ा cautious रहना होगा तो यह है nifty और bank nifty के intraday levels कल के लिए video अच्छा रगाओ तो like ज़रूर कर दीजे so thank you very much and happy wedding